ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मज़ा है जीने में, और बड़े बड़े तूफान भी थम जाते हैं जब आग लगे हो सीने में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने favourite channel Akash academy point में। प्यारे बच्चों, आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ ट्रिगोनोमेट्री, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से अक्सर क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है। देखिए यहाँ पर आप लोगों का जो नवोदय विद्यालय Class11th का जो entrance exam होने वाला है, इसके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये video आपके लिए साबित होगा, ठीक है, क्योंकि आज हम लोग ट्रिगोनोमेट्री को रिवीजन करने वाले हैं। इस प्रकार से अगर आपका डिमांड रहा तो मैं हर एक चैप्टर का जो है इस प्रकार से करा के समाप्त कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए ट्रिगोनोमेट्री जो आप लोग देखते हैं, ठीक है, इसका एग्जैक्टली मीनिंग क्या है मैं आपको एकदम डायरेक्टली एकदम जो है आम भाषा में समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको दो शब्द जो है नज़र आएंगी। पहला है आपका त्रि वाला शब्द, ये वाला शब्द, ठीक है। मैं कलर को थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ ताकि समझाने में अच्छा लगे, ठीक है जी। तो यहाँ पर थोड़ा सा कलर को हम चेंज कर लेते हैं, ठीक है, तो बढ़िया रहेगा, ठीक है ना। देखो यहाँ पर एक शब्द आपको देखने को साफ साफ मिल रहा है त्रि वाला, ठीक है, और यहाँ पर कोण, ये, ये वाला पार्ट। तो त्रि का मतलब सिंपल है, आपको लोग जानते हैं तीन हो जाएगा, और कोण हम लोग तीन कोण, ठीक है, या फिर तीन भुजाओं का जहां पर मापन करेंगे वही ट्रिगोनोमेट्री है। यानी कि त्रिकोण किसमें होता है, त्रिभुज में होता है, यानी कि त्रिभुज का मापन, इसका अगर शाब्दिक अर्थ देखा जाए तो त्रिभुज का मापन हम जहां पर करते हैं वही ट्रिगोनोमेट्री कहलाता है। यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं, हमने यहाँ पर भी लिखा है, क्या है कि त्रिभुज के भुजाओं का मापन जो है क्या है, ट्रिगोनोमेट्री है, त्रिकोणमिति है। अतः यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, अतः जो त्रिकोणमिति है, त्रिकोणमिति गणित का जो है क्या है, ऐसी शाखा है, ऐसी शाखा है, ऐसी ब्रांच है जिसमें त्रिभुज के जो है भुजाओं एवं कोणों का जो है अध्ययन किया जाता है, वही त्रिकोणमिति होता है। ये बेसिक चीज़ थी जो कि आपको पता होगा। और अब हम लोग क्लियरली समझते हैं आखिर ट्रिगोनोमेट्री में यहाँ पर होता क्या है। तो यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, ये जो ट्रिगोनोमेट्री है ये समकोण पर लागू होता है, ठीक है, समकोण त्रिभुज पर, ठीक है। मेरे बात को मैं यहाँ पर एक जो है त्रिभुज ड्रॉ करता हूँ सबसे पहले, ताकि सबसे पहले यहाँ पर मैं समझाने की अच्छे तरीके से कोशिश आप लोगों के लिए कर सकूँ, ठीक है ना। आप देखो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, क्योंकि ये video आप लोगों के लिए खासकर बहुत ही मेन। एक मिनट भाई क्या हो रहा है, ठीक है, आप देखो, आप ध्यान से सुनिएगा तभी आपको समझ में आएगा, वरना नहीं आएगा, ठीक है। आपको एकदम क्लियरली इस video को अटेंड करना है, अगर आपको पता है तो आपको देखना है, ठीक है। मान लो ये वाला मैंने मान लिया थीटा, ठीक है, और ये हमारा समकोण त्रिभुज है, तो ये एक एंगल क्या हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। इसका नाम दे देते हैं ए बी एंड सी, मैंने नाम भी दे दिया। अब क्लियरली समझ में आएगा, थीटा के जो सामने वाला भुजा आप लोग देख रहे हैं इसको बोलते हैं लंब। और यहाँ पर थोड़ा English का आदत बना लीजिए। देखिए लंब जो होता है ना, जो लंब आप लोग देख रहे हैं, जिसे हम लोग English से पी से सूचित करते हैं, जिसे हम लोग परपेंडिकुलर बोलेंगे।
ये जो हमारा आधार आपको दिखता है, ठीक है, आधार को हम लोग क्या बोलेंगे, बेस्ड, यानी कि बी से सूचित करेंगे। और ये जो हमारा कर्ण है जिसे हम लोग हाइपोटेनियस बोलते हैं, जिसे हम लोग एच से सूचित करेंगे। आज से इसको आप लोग जान लीजिए। तो आपको पता हो गया कि लंब को हम लोग एच बोलेंगे, तो ये वाला हमारा जो भुजा हुआ ये हमारा लंब हो गया, जिसे हम लोग पी से सूचित करेंगे। और ये जो थीटा की ये वाला जो भुजा देख रहे हैं, ठीक है, ये वाला जो है क्या हो जाएगा आपका बेस्ड हो जाएगा, यानी कि आधार। और ये जो परपेंडिकुलर है इसके सामने वाला ये जो भुजा दिख रहा है आपको, ये हमारा क्या हो जाएगा, हाइपोटेनियस, यानी कि जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कर्ण बोलते हैं। क्लियर हो गया। और दूसरा कंडीशन देखिए, दूसरा कंडीशन क्या कहता है, ठीक है, ये मेरा कोई एक समकोण त्रिभुज है मान लो, ठीक है, ये वाला हमारा 90 डिग्री हो गया। अब ध्यान से देखो कि ये मेरा जो है, ये आपका नाम दे दिया डी ई एफ, ठीक है, नाम दे दिया। और एक गो हमारा 90 डिग्री हो गया। और मान लो ये वाला डी वाला पे मैंने थीटा मान लिया, तो थीटा के जस्ट सामने वाला भुजा हो जाएगा लंब, जिसे हम लोग पी से सूचित करेंगे। और ये जो आपका ये जो थीटा है ना, थीटा के वाला जो भुजा हो गया, ठीक है, इसको हम लोग आधार बोलेंगे, जिसे हम लोग बी से सूचित करते हैं। और ये जो आपका लंब आया, लंब के जस्ट सामने वाला भुजा कर्ण हो जाएगा, जिसे हम लोग एस से सूचित करते हैं। ये चीज़ आपको पता हो गया होगा, लग गया होगा। और यहाँ पर एक जो चीज़ आता है, यहाँ पर एक ठो जो है बाबा आता है हमारा, जो क्या आता है, पाइथागोरस बाबा, ठीक है, जो है पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको समझना जरूरी है। तो चलिए इसे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ प्यारे बच्चों। देखिए पाइथागोरस प्रमेय कहता है कि यहाँ पर मैं एक त्रिभुज ड्रॉ कर लेता हूँ ताकि और भी बेहतर तरीके से समझ में आए, ठीक है। मान लो यहाँ मेरा 90 डिग्री हो गया, तो ये मैंने क्या बताया, सिंपली समझो अभी, ठीक है। जैसे मैंने मान ली ये लंब है, ये बेस्ड है और ये हमारा हाइपोटेनियस है, यानी कि कर्ण है। तो दोस्तों ये जो आपका हाइपोटेनियस कर्ण है, जिसका अगर हम वर्ग कर दें तो हमारा जो लंब है ना, लंब का वर्ग प्लस में जो है बी यानी कि आधार का वर्ग, ठीक है, योग के बराबर होता है। यानी कि जो अकेला जो एच का स्क्वायर है, यानी कि कर्ण का जो वर्ग है तो आपका जो लंब का वर्ग प्लस में आधार का वर्ग के बराबर होता है। इस चीज़ को याद रखिएगा। यानी कि ये परिमेय क्या कहता है कि कर्ण के वर्ग जो है किसके इक्वल होगा, तो लंब का स्क्वायर प्लस में आधार के स्क्वायर के इक्वल होगा। इस चीज़ को आप लोग खोपड़ी में, दिल दिमाग में बैठा सकते हैं, क्योंकि इसका भी काफ़ी यूज होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग थोड़ा ट्रिगोनोमेट्री, जो त्रिकोणमिति अनुपात है, इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पर हर एक चीज़ English से लिखा है तो थोड़ा आपको प्रॉब्लम लग सकता है, लेकिन प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। जब आपके सामने आपका फेवरेट टीचर हो, फेवरेट भैया हो, तो आप लोग को दर्द लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम उससे पहले दबा दे देते हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखो, यहाँ पर आप लोगों का क्या है, त्रिकोणमिति अनुपात, ठीक है। तो यहाँ पर छः को हमारा क्या होता है, जो त्रिकोणमिति अनुपात होता है ये होता है। अब देखिए पहला होता है साइन थीटा, फिर होता है कॉस थीटा, टेन थीटा और साइन का भाई यानी कि साइन का उल्टा मान लो कॉस सॉरी कॉसेक थीटा, फिर कॉस का उल्टा सेक थीटा, फिर हमारा टेन का उल्टा कॉट थीटा यानी कि टेन का भाई मान लो, ठीक है। इस प्रकार से याद अच्छा रहेगा, ठीक है। जैसे मैं ऐसे मैं आप आपको जो अच्छे तरीके से समझा देता हूँ, एक को समझा देंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे साइन थीटा, ठीक है, साइन थीटा बराबर हम जानते हैं क्या होता है जी, तो P यानी कि क्या लंब, ठीक है, लंब बटे में क्या होता है, लंब बटे में कर्ण होता है, ठीक है। और मैंने तभी आपको क्लियर कर दिया था कि लंब को हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग बोलते हैं परपेंडिकुलर, ठीक है, यानी कि P बोलेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रहा है ना, तो अभी आप लोग जो है कमेंट कर, करिएगा, ठीक है। और जो कर्ण है जिसे हम लोग हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है, जिसे हम लोग एस से सूचित करते हैं, ठीक है। बात समझ में आ गया। तो ये हमारा परपेंडिकुलर हो गया, ये हमारा हाइपोटेनियस हो गया, तो पी बटे में एच, तो देख लीजिए पी बटे में एच। और मैंने साइन का उल्टा कोसेक यानी कि कोसेक मैंने इसका भाई क्यों कहा, देखो ये हमारा पी बटे एच हो गया, लेकिन अगर देखें तो ये हमारा एच बटे में पी हो गया। देखो पी बटे एच और एच ऊपर चला गया, पी नीचे आ गया, ठीक है। इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं। उसी प्रकार से कॉस थीटा जैसे कि ये हो जाएगा बी बटे एच और इसका उल्टा देख लीजिए एच बटे में बी हो गया। टेन थीटा यानी कि पी बटे में बी यानी कि पी हमारा परपेंडिकुलर यानी कि लंब बटे में आपका बेस यानी कि आधार, लंब बटे आधार और यहाँ पर आधार बटे लंब। इस प्रकार से आप इजीली याद रख सकते हैं। इसका ट्रिक भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। इस प्रकार से एक जो है आप लोग याद रखिएगा, मैं यहाँ पर बना देता हूँ भैया लोग, ठीक है। आप लोग टेंशन का ले जब हैं हम, जैसे यहाँ पर लिख दिए पी बी बी, फिर हमने लिखा एच पी पी, ठीक है, पंडित बर्दी प्रसाद हरि हरि बोल, ठीक है। इस प्रकार से याद रख सकते हो। खैर आप लोग ध्यान से सुनिए, यहाँ पर देखो पी बटे एच मतलब आपको याद रखना पड़ेगा, ये हमारा क्या हो गया, साइन हो गया, ठीक है, ये हमारा कॉस हो गया, ये हमारा टेन हो गया, ठीक है। और इसका उल्टा हमारा क्या है, ये वाला हो जाएगा कॉसेक्स, ये हो जाएगा कॉसेक, और ये, ये वाला हो जाएगा सेक, ठीक है, और ये वाला हो जाएगा आपका टेन, ठीक है। आप देखो इजीली याद हो जाएगा। देखो मैं थोड़ा सा कलर को चेंज भी कर लेता हूँ। देखो पी बटे एच, ठीक है, पी बटे एच हमारा साइन थीटा में होता है। आप देखो ये एच बटे में पी अगर कर दें हम, एच बटे में पी कर दें तो हमारा कोसेक आ रहा है। इस प्रकार से आप इजीली याद रख सकते हैं। तो गाइज आप लोग समझ गए होंगे इस ट्रिक को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा ट्रिगोनोमेट्री टेबल जो है इस पर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी हो जाता है, ठीक है। तो देखो आप लोग ध्यान से देखोगे तो आप लोग को बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। देखो यहाँ पर जो रेडियन दिया गया है ना, ये आपको थोड़ा सा नहीं देखना है, क्योंकि जो रेडियन में है ना ये टेंथ का जो है नहीं होता ये वाला पार्ट, ठीक है। और मतलब आप लोग याद रख सकते हो, ठीक है, ये नहीं कि याद मैं नहीं कराऊंगा, ये नहीं, मैं दोनों में याद करवा देना चाहता हूँ, क्योंकि इलेवेंथ में आप लोग जा रही हैं, थोड़ा बहुत जो है बोर्ड पूछ सकता है, ठीक है। और ये एक सौ अस्सी डिग्री का मान और तीन सौ दो सौ सत्तर डिग्री का मान याद रख सकते हो। फिलहाल ये भी याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई झंझट नहीं है बाबू। आप ध्यान से सुनिएगा।
देखिए यहाँ पर मैं बता दूं, ये जो पाई दिख रहा है ना, तो पाई का मीनिंग क्या होता है, तो पाई का मीनिंग होता है 180 डिग्री। बात समझ रहे हैं। अगर कहीं पर देखने को मिले पाई बाई टू यानी कि 180 बटे में दो यानी कि कितना 90 डिग्री। समझ में आ गया, ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गया नहीं, पाई क्या पाई क्या वाला है वही है ना, तो समझ में आ गया। देखो साइन, सबसे पहले साइन लेते हैं, तो साइन जीरो डिग्री का मान जीरो हो गया। अब मैं टेबल याद रखने की जरूरत नहीं, मैं आपको ये बनाना भी सिखाऊंगा अभी, ठीक है। देखो थर्टी डिग्री एक बटे दो, पैंतालीस डिग्री वन बटे root two, sixty degree root three by two, उसके बाद यहाँ पर नाइन्टी डिग्री माइनस वन हो गया, ठीक है, नाइन्टी डिग्री। बात समझ रहे हैं, ये वन हो जाएगा, ठीक है, ये वन आप याद रखिएगा, ठीक है जी। बात समझ में आ रहा है, किसी प्रकार कोई दिक्कत डाउट दर्द नहीं ना है। देखो साइन 90 डिग्री का मान वन होता है, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ठीक है, ये वन कर लीजिए, ठीक है। अब देखो आपको एक याद रह गया, देखो मैं यहाँ पर टेबल बना के थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों का जो है याद जो है बढ़िया से रहे, क्योंकि याद रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, ठीक है। देखो कॉस और मैंने यहाँ पर मान लिया टेन, ठीक है, तीनों को याद करा देता हूँ, ये अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। साइन थीटा टेन थीटा, जैसे ये हो जाएगा जीरो डिग्री, ये हो जाएगा जीरो डिग्री, उसके बाद थर्टी डिग्री, उसके बाद पैंतालीस डिग्री, उसके बाद सिक्सटी डिग्री, उसके बाद नाइन्टी डिग्री। अब याद करना हुआ आसान, क्योंकि हम हैं आपके साथ। आप ध्यान से देखो बाबू, ठीक है, क्योंकि दिक्कत दर्द यहीं पर होता है, तो दवाई मैं उससे पहले ही देना चाहता हूँ, ठीक है। और आगे मैं आप लोगों के लिए महामैराथन का भी video लाऊंगा, ठीक है। तो ध्यान से देखो, सबसे पहले साइन जीरो का, सिर्फ साइन का याद रखो, साइन जीरो डिग्री क्या होता है, sine zero degree zero, thirty degree half होता है, पैंतालीस डिग्री वन बटे रूट टू होता है, सिक्सटी डिग्री रूट थ्री बटे टू होता है और नाइन्टी डिग्री एक होता है। अब इसको पलटो, इससे यहाँ पर शुरुआत करो, एक तो पहले लाओ, फिर आपके पास ये वाला है रूट थ्री बटे दो, तो रूट थ्री बटे दो, उसके बाद वन बटे रूट टू, उसके बाद हाफ, उसके बाद जीरो, बस कस का बन गया। अब टेन का कैसे निकाले सर, आप तो कस का समझा दिए, टेन का कैसे निकाले। अब देखो ये अब क्या करना है, इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को भागा देना है और मान निकालते जाएगा, ठीक है। देखो जीरो बटे हम एक करेंगे तो आपका कितना प्राप्त होगा, ऊपर में जीरो रहेगा तो जीरो ही ना प्राप्त होगा। और देखो इसको क्या करना है, अब ध्यान से देखना है क्योंकि इम्पोर्टेंट से चीज़ हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। video का लेंथ 11 मिनट हुआ, चलिए मैं आपको समझाता हूँ। देखो हम इसको 30 डिग्री को समझ रहे हैं कि यहाँ पर टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू आप फाइंड किस प्रकार से करेंगे। तो देखो एक बटे दो है साइन थर्टी डिग्री का, फिर गुना देंगे, बेटे भाग दे रहे हैं नहीं, तो भाग देते हुए हम डायरेक्टली नहीं बनाएंगे क्योंकि समझ में आना चाहिए, ठीक है।
आप देखो भाग दे दिए और एक बटे दो, एक बटे दो लिखा, लेकिन जब हम यहाँ पर गुना का निशान लगाते हैं दो पर उठ जाता है, तो दो को मैंने ऊपर में लिख दिया, ठीक है। बात समझ रहे हैं कि नहीं? दो पर गया और रूट थ्री हमारा नीचे आ गया, दो से दो कैंसिल, तो वन बटे में रूट थ्री आ गया, जिसका वैल्यू वन बटे में रूट थ्री हो गया। इसको इससे भागा दो तो आपके पास कितना निकल कर आएगा, ध्यान से देखो, मैं थोड़ा सा इसको मिटा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि समझाने में यहाँ पर थोड़ा सा वक्त लगेगा, ठीक है। मैं समझाना चाहता हूँ ए टू जेड इसलिए ताकि किसी भी बाद में जो है दर्द आपको ना फील हो कि सर ने तो समझाया नहीं, डायरेक्टली याद करवा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं समझाना चाहता हूँ, अब आप लोग समझने की कोशिश करें। इसको 45 डिग्री को बना रहे हैं तो सबसे पहले वन बटे में रूट टू, ठीक है, वन बटे में रूट टू बटे में वन बटे में रूट टू। आप देखो भाग करेंगे जब हम लोग वन बटे में रूट टू गुना देंगे, रूट टू पर जाएगा, है ना, रूट टू पर चला गया, नीचे हमारा एक रह गया, रूट टू से रूट टू कैंसिल, तो हमारा ये इसका मान एक आ गया। जिसको करेंगे तो इसको भा, भाग जब हम देंगे तो देखो हम हमारा रूट थ्री बटे में दो और गुना करेंगे दो पर जाएगा, नीचे आएगा दो से दो कैंसिल, ये आपका रूट थ्री बन गया। इस प्रकार से जीरो बटे में एक ये इन्फिनिटी हो जाता है। तो इस इसका याद हो गया, साइन का याद हो जाएगा, कॉस के इजीली याद रख सकते हैं। देखो कॉसेक थर्टी डिग्री का मान आपका वन बटे में दो है, तो वहाँ पर दो बटे में एक हो जाएगा, यानी कि दो आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से उल्टा करके आप याद रख सकते हैं, ठीक है। बात क्लियर हो गया। अब हम लोग आगे आते हैं, ठीक है, टेबल याद हो गया। और यहाँ पर कुछ हम लोग फॉर्मूला पे आते हैं, त्रिकोणमिति सर्वसमिकाएं, इस पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं। देखो यहाँ पर तीन गो है, तीन गो से आप कई निकाल सकते हैं। देखो sine square theta plus cos square theta equal to one, ये वाला पहला formula. One plus tan square theta equal to हमारा सेक स्क्वायर थीटा होता है। One plus cot square theta equal to cosec square theta, sorry cosec square theta हो जाएगा, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है। आप देखो यहाँ से आप जो है और भी फाइंड कर सकते हैं। जैसे मैंने ये वाला फॉर्मूला उठा लिया, ठीक है, मैं कलर को चेंज कर देता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर है sine sine square theta plus cos square theta equal to one, ठीक है। आप यहाँ से और फॉर्मूला, जैसे आपको अगर डायरेक्टली साइन स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला लगाना है वो, तो साइन स्क्वायर आपको क्या आना चाहिए। देखो जैसे कि आप जब छोटे थे तब इस प्रकार से फॉर्मूला बनाए, मतलब जो है प्रश्न सॉल्व किए होंगे कि नहीं, two x plus one equal to five. तो यहाँ से अगर आप लोग x का वैल्यू निकालना चाहे तो यहाँ पर पाँच और ये जो इधर जाता है माइनस में बदल जाता है, इस प्रकार से किए हो कि नहीं, तो यहाँ पर two x equal to four आ जाएगा, तो दो दूनी चार दो आ जाएगा, इस प्रकार से किए होंगे, ठीक है। तो इस, इसी को हम यूज करते हुए करेंगे। देखो मैं यहाँ पर आपको एक दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे मैं, मुझे चाहिए साइन स्क्वायर थीटा का फॉर्मूला, ठीक है, साइन स्क्वायर थीटा। तो देखो एक तो है जैसा है तैसा दे दिए। देखिए यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में है, जब इधर जाएगा तो माइनस में बदल जाएगा कि नहीं, बात समझ रहे हैं आप। देखो मैं यहाँ पर क्लियरली फिर से बताता हूँ, क्योंकि इस चैनल पर वैसे भी विद्यार्थी पढ़ रहे हैं जो कि मैं समझा रहा हूँ उसके जो है दिमाग में घुस नहीं रहा है। अब ध्यान से दोबारा सुनो मेरे यारों दोस्तों, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या है, sine square theta plus cos square theta equal to one. हम sine square theta equal to का साइन लगाएं तो वन जैसे है वैसा लिखा। देखो यहाँ पर प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा है, जब जो है बराबर की साइड में जाता है तो माइनस में बदल जाता है, माइनस में यहाँ पर हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। इसी प्रकार से अगर आपको कॉस स्क्वायर थीटा का फाइंड करना हो तो कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ पर वन है तो वन दे दिए, और देखिए प्लस में उधर जाएगा तो माइनस में बदल जाएगा, माइनस साइन स्क्वायर थीटा। इस प्रकार से आप लोग इसका भी निकाल सकते हैं। इसका अगर निकालना चाहिए, देखो जैसे कि one plus tan square theta दिया हुआ है, जैसे मान लो आपको क्या चाहिए, यहाँ पर टेन स्क्वायर थीटा का वैल्यू चाहिए, तो इक्वल टू की साइड में क्या है, सेक स्क्वायर थीटा ऑलरेडी है, और देखिए प्लस में वन है और इधर जाएगा तो माइनस ब्रैकेट के सॉरी बराबर के साइड में जाएगा तो यहाँ पर माइनस बदल जाएगा, यहाँ पर माइनस का वन हो गया। इस प्रकार से आप और भी फॉर्मूला जो है ड्राइव कर सकते हैं। बात समझ गए होंगे, किसी भी प्रकार का जो है दर्द आप लोगों को नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने दर्द से पहले आप लोगों को दवाई दे दिया है। और दोस्तों आप लोगों को सिंपली इसका पीडीएफ अगर आपको चाहिए होगा तो पीडीएफ के लिए आप लोगों को सिंपली कुछ भी नहीं करना है, आपको क्या हो जाना है, ज्वाइन, आपको टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लेना है, जहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को पीडीएफ नोट्स जो है मिल जाता है, ठीक है। इसलिए हम बोल रहे हैं कि आप लोग जुड़ जाइएगा। और आपका जैसा कि मैंने आप लोगों को टेस्ट भी लिया था, जैसे कि आपको पता होगा कि एसएसटी के ऊपर मैंने आज टेस्ट लिया था, ठीक है, मैंने कल, ठीक है, कल मैंने टेस्ट लिया था, तो आप लोग जो है पता होगा, ठीक है। तो गाइस ऐसे ही बेहतरीन बेहतरीन video Jawahar Navodaya Vidyalaya entrance exam से रिलेटेड पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और बहुत सारा वीडियो आप लोगों के लिए बना दिए गए हैं कि किस प्रकार से तैयारी करना नहीं करना, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट कर सकते हैं और हर एक वीडियो को देख सकते हैं। और आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट भी बना दिया गया, आप प्लेलिस्ट में विजिट करके हर एक वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप लोग चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत जल्द लाइव भी आप लोगों के समक्ष आने वाला हूं आप लोगों के लिए बातचीत करने के लिए। सो गाइज आज का इस video पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video पे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।